हेलो दोस्तों दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी शांदार वीडियोस देखने के लिए क्रिको मेनिया को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अंतराश्चिये क्रिकेट में MS धोनी के नाम है ये नो बड़े विश्व रिकोर्ड भारत के दिगज विकेट कीपर बल्ले बाच MS धोनी ने शनिवार 15 अगस को अंतराश्चिये क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से सन्यास का एलान कर दिया है हाला कि अटकले ये लगाई जा रही थी कि वे IPL में दमदार प्रदर्शन करने के बाद T20 फॉर्मेट में वापसी कर सकते हैं दोनी ने अपने शनिदार करियर में क्रिकेट के नो महान विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं जिसके बारे में आज हम जानेंगे तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो इस लिस्ट में रिकॉर्ड नमबर वन पर बात करते हैं हम ICC की तीनो ट्रोफी जीतने वाले दुनिया के अकेले कप्तान MS दोनी ICC द्वारा आयो जीत की जाने वाली सभी तीनो ट्रोफी जीतने वाले अकेले कप्तान है दोनी ने सबसे पहले ICC T20 वर्ल्ड कप 2007 जीता था जिसके बाद उन्होंने ICC वर्ल्ड कप 2011 जीता इसके अलावा दोनी ने 2013 में ICC चैंपियन्स ट्रोफी जीत कर इतिहास ही रच दिया था दोनी की कप्तानी में 2009 में पहली बाद टेस्ट रैंकिंग में भी बादशाहत हासिल की थी नमबर दो पर है अंतराश्ची एक क्रिकेट में सबसे अधिक स्टंपिंग भारत के पूर विकेट कीपर MS धोनी अंतराश्ची एक क्रिकेट में सबसे अधिक स्टंपिंग करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया हुआ है दिगज ने अपने पूरे करियर में कुल 195 खिलाडियों को स्टंप आउट करके पवेलियन बेजा है धोनी ने टेस्ट में 38, वन्डे में 123 और अनतराश्ची क्रिकेट में भी सबसे अधिक 34 टंपिंग की हैं, T20 में नमबर तीन पर है बतोर कपतान सबसे अधिक छक्के MS धोनी ने 2004 में बतोर शिकसर किंग के रूप में अनतराश्ची क्रिकेट में डेब्यू किया था जिसके बाद उन्हें 2007 में पहली बर कप्तानी भी दी थी हाला कि फिर भी उनके बल्ले बाजी का अंदाज नहीं बतला था दोनी ने टेस्ट वंडे और अंतराश्टे टी-ट्वंटी मैच मिला कर कुल 332 मैचों में कप्तानी की है इस दोरान उन्होंने सबसे अधिक 204 छक्के जड़े हैं रिकॉर्ड नमबर 4 बतोर कप्तान उस्टेलिया का उस्टेलिया में क्लीन स्वीप MS धोनी उस्टेलिया टीम को उनकी सरजमी पर T20 सिरीज में क्लीन स्वीप करने वाले दुनिया के अकेले कप्तान है वर्ष 2016 में खेली गई 3 T20 मैचों की सिरीज में भारत ने MS धोनी की कप्तानी में कंगारू टीम को 3-0 से हराया था रिकॉर्ड नमबर 5 नमबर 7 पर सबसे अधिक शतक लगाने वाले खिलाडी MS धोनी वन डे फॉर्मेट में नमबर 7 पर बल्ले बाजी करते हुए सबसे अधिक शतक लगाने वाले बल्ले बाज है धोनी ने ये कारनामा दो बार किया धोनी ने 2007 में सबसे पहले एशिया 11 की ओर से खेलते हुए अफरीका 11 के विरूद 149 रनों की यादगार पारी खेली थी इसके अलावा धोनी ने 2012 में चेन्नाई बे खेलते हुए पाकिस्तान के विरूद भी नमबर 7 पर बल्ले बाजी करते हुए 113 रनों की यादगार पारी खेली थी अब बात करते हैं दोस्तों रिकॉर्ड नमबर 6 की बतोर कप्तान सबसे अधिक अंतराश्चिये मैच MS धोनी अंतराश्चिये क्रिकेट में सबसे अधिक मैचों में कप्तानी करने वाले खिलाडी है धोनी ने कुल 332 मैचों में कप्तानी की जिम्मेदारी निभाई है इसके लावा धोनी ने 72 अंतरास्चे T20 मैचों में भी कपतानी करी है नमबर साथ का रिकॉर्ड की बात करते हैं नमबर साथ पर है छक्का लगाकर वंडे वर्ल्ड कप जिताने वाले अकेले खिलाडी MS धोनी क्रिकेट इतिहास के अकेले खिलाडी हैं जिनोंने चक्का लगाकर अपने टीम को वंडे वर्ल्ड कप जिताया है धोनी ने 2011 वर्ल्ड कप फाइनल में शिरिलंका के नुवान कुला सेकरा को चक्का लगाकर ये उपलब्दी हासिल की थी नंबर आठ पर हैं वंडे फॉर्मेट में सबसे अधिक नाबाद रहने का रिकौर्ड MS धोनी वंडे फॉर्मेट में सबसे अधिक नाबाद रहने वाले बल्ले बाज हैं दोनी ने अपने करियर में खेले साड़े 300 मैचों में 50.58 की ओसत और 87.56 के स्ट्राइक रेट से 10,773 रन बनाए हैं इस दोरान उन्होंने 10 शतक और 73 अर्द शतक लगाए हैं दोने वंडे करियर में सबसे अधिक 84 बार नौट आउट रही हैं record no no one day में सबसे बड़ी पारी खेलने वाले विकेट कीपर MS दोनी one day किरकेट में सबसे बड़ी पारी खेलने वाले विकेट कीपर हैं दोनी ने 2005 में शिरिलंका के विरूद जैपुर के सवाई मानसिंग स्टेडियम में 183 रनों की एतिहासिक पारी खेली थी दोस्तो दोनी के लिए एक लाइक तो बनता है और अपनी राय कमेंट बोक्स में बताईए क्या दोनी की ये रिकॉर्ड कोई तोड़ पाएगा या नहीं तोड़ पाएगा जैहिन दोस्तो